नमस्कार साथियों, मैं हूं Sachin Cheekna और आज के इस वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं topology, जो कि M.Sc. previous year में बुक है आपकी वो वाली। तो topology है क्या, सबसे पहले इसके स्टेटमेंट की बात करते हैं। तो पहले मैं इसके स्टेटमेंट को लिखता हूं, फिर उसको क्लियर करूंगा, एक्सप्लेन करूंगा और एग्जाम्पल के साथ उसको क्लियर करेंगे। तो इसकी जो स्टेटमेंट है, मैथमेटिकल स्टेटमेंट, वो आपको समझनी है। पहले इसने बोल रखा है let X be a non empty set. X कोई ऐसा सेट है जिसमें कुछ ना कुछ एलिमेंट ज़रूर है, ठीक है। And tau be collection of subset of X, और ये जो सेट एक्स था इसके सबसेट का कलेक्शन यहाँ पे टो ले रहे हैं हम, ठीक है। इसके जो सबसेट हैं, कोई भी सबसेट हो सकता है इनका, ठीक है, उसको टो से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। Then tau is called topology on X. तो ये जो टो है ये एक्स पर topology होगा कब? अब रिस्ट्रिक्शन क्या है, वो चार रिस्ट्रिक्शंस है, चार कंडीशंस है, वो सेटिस्फाई होनी चाहिए, वो चारों पॉइंट सेटिस्फाई होने चाहिए, ठीक है। तो वो चार पॉइंट्स क्या क्या है, ये पॉइंट्स है। पहला पॉइंट क्या, जो फाई है वो टो से बिलोंग करना चाहिए, ठीक है। और जो एक्स है, मतलब ये जो खुद सेट था ये टो में होना चाहिए, ओके। तीसरा पॉइंट, लेट जी आई, यहाँ पे जी आई का मतलब है कि आई का मतलब क्या है, आई रिप्रेजेंट कर रहा है आर्बिट्रेरी कलेक्शन को, ठीक है। जैसे जी वन हो गया, जी टू हो गया, ऐसे कितने भी आप इसके एलिमेंट ले सकते हो। तो ये कह रहा है G I where I belongs to I, इसका मतलब ये है कि यहाँ पे बाउंडेड नहीं है आप, है ना, काफ़ी इनफाइनाइट पॉइंट्स हो सकते हैं इसमें, एलिमेंट्स हो सकते हैं इसमें, इसलिए यहाँ पे लिखा है arbitrary collection of member of tau, ठीक है, टो के आर्बिट्रेरी कलेक्शन ऑफ मेंबर्स है। Then union of G I belongs to tau, इसका मतलब समझो, ये जो तीसरा पॉइंट है ना ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। तो इसका मत, कहने का मतलब ये है कि अगर आपको जी वन, जी टू, जी थ्री इस टाइप से आपको कोई सेट दे रखे हैं, मतलब सबसेट दे रखे हैं, तो वो जो सबसेट है ना उनका सभी का यूनियन टो में होना चाहिए, ठीक है। एग्जाम्पल से और क्लियर करेंगे इसको। नेक्स्ट जो फोर्थ पॉइंट है इसमें, इसमें आपको बोल रखा है इसने let G belongs to tau, ठीक है, and H belongs to tau. G और एच दोनों टो से बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है। तब उन जी और एच उन दोनों का इंटरसेक्शन अगर निकालें तो वो भी टो से बिलोंग करे, ठीक है। अगर ये चारों कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं तो हम बोलेंगे कि ये जो टो था ये एक्स पर topology होगा, ठीक है। Tau is called topology on X. अगर इन चारों में से, इन चारों पॉइंट्स में से कोई भी एक मिस हो गया तो फिर वो जो टो थी वो एक्स पे topology नहीं होगी, ठीक है। अब इनको एग्जाम्पल से समझते हैं। तो पहला एग्जाम्पल लिया मैंने, जो सेट एक्स है, जो नॉन एम्प्टी सेट था हमारा, वो मैंने ले लिया ए बी सी, ये तीन एलिमेंट उसमें है, ठीक है। अब आपको टो वन, ये दो चीजें आपको मिलेंगी, एक तो नॉन एम्प्टी सेट मिलेगा और जो टो है वो आपको दिया जाएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे टो वन दे रखे है इसने, और टो वन क्या होगा, ये जो एक्स है इसका सबसेट होगा, ठीक है, कलेक्शन ऑफ सबसेट। तो यहाँ पे फाइव बिल्कुल लेंगे। ये जो एक्स है ना जिसमें तीन एलिमेंट है, इसके नंबर ऑफ सबसेट कितने हो सकते हैं, two raise to power n format से आप निकाल लिया करो, ठीक है। ट्वेल्थ में आप पढ़ के आए होंगे, two raise to power n, n क्या है, number of element in non empty set X, ठीक है। यहाँ पे तीन नंबर, अब तीन एलिमेंट आपको मिल रहे हैं, इसका मतलब इसके नंबर ऑफ सबसेट कितने आएंगे, टू राइज टू पावर थ्री यानी एट, टोटल इसके एट सबसेट बनेंगे। तो उन एट सबसेट में से मैंने तीन लिए हैं, ओके। क्या क्या, फाइव, फाइव तो सभी का होता है, ठीक है, कोई भी नॉन एम्प्टी सेट हो उसका सबसेट फाइव होता है, एक वो खुद होता है, और एक मैंने इन तीनों में से सिंगल ए को ले लिया, ठीक है। इन तीनों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं टो वन। अब हमको चेक करना है कि ये जो टो वन है ये topology है क्या, किस पर, एक्स पर, ठीक है। तो पहली कंडीशन क्या थी हमारी, पहली जो कंडीशन थी उसमें क्या बोल रहा था, phi belongs to tau, phi होना चाहिए टो में। चेक करो, जो फाई है वो टो में आ रहा है, बिल्कुल टो यहाँ पे टो वन है अब की बार, है ना, टो ना लिख के मैंने टो वन लिखा है, तो जो फाई है वो टो वन में है, बिल्कुल है, पहला पॉइंट सेटिस्फाई हो रहा है। दूसरी कंडीशन क्या थी, एक्स बिलोंग्स टू टो, वो जो सेट था वो खुद टो में होना चाहिए, एक्स ये भी है टो में आ रहा है, ठीक है, टो वन में एक्स बिलोंग कर रहा है, दो पॉइंट सेटिस्फाई हो गए। अब जो तीसरा पॉइंट है उसको क्लियर करते हैं। इसने बोल रखा है कि टो के अंदर जो भी आप सबसेट ले रहे हो ना, ठीक है, टो के जो मेंबर ले रहे हो उन सभी का यूनियन भी टो में होना चाहिए, ओके। अब वो जो यूनियन है वो आप दो का, तीन का या सभी का एक साथ निकाल सकते हो। मतलब जैसे मैं इन दोनों के यूनियन की बात करूं, ये क्या है फाई, ये क्या है एक्स, एक्स मतलब ये पूरा सेट, ठीक है। तो इन दोनों के अगर मैं यूनियन की बात करूं तो इन दोनों का यूनियन क्या आएगा, एक्स आएगा, और अगर मैं इंटरसेक्शन की बात करूं तो छोटा आता है, मतलब फाई आएगा उसमें, ठीक है। लेकिन अभी मैं तीसरा पॉइंट क्लियर कर रहा हूं तो उसमें तो यूनियन की बात कर रहा था। अगर मैं इन दोनों का यूनियन करूं, इन दोनों का यूनियन करूं तो इन दोनों का यूनियन क्या है, एक्स है, और वो एक्स इस टो में है क्या, बिल्कुल आ रहा है, टो क्या है, यही तो है, इसमें एक्स है, बिल्कुल है। इन दोनों का यूनियन करो, एक्स क्या है, ये पूरा, ए क्या है, ये तो एक एलिमेंट है। अगर मैं इसका और इसका, इसका और इसका यूनियन करूं तो क्या आएगा, ए बी सी आएगा, मतलब एक्स आएगा। और एक्स जो आ रहा है, जो रिजल्टेंट फॉर्म में हमको आउटपुट मिल रहा है, क्या वो टो में लाई कर रहा है, बिल्कुल कर रहा है, टो से बिलोंग कर रहा है, ठीक है। क्योंकि इन दोनों का मैंने यूनियन लिया और यूनियन क्या आया, वापस एक्स आया, और एक्स इसमें बिलोंग कर रहे हैं ना, टो वन में आ रहा है, ये आ रहा, ठीक है। इसका मतलब यूनियन दो दो का तो हमने चेक कर लिया। अब इन सभी का यूनियन की, इन सभी के यूनियन की अगर मैं बात करूं इन सभी के यूनियन की, इसका, इसका और इसका यूनियन लूं तो क्या आएगा, एक्स आएगा, ठीक है। और वो जो एक्स है वो टो वन में है, बिल्कुल है, ठीक है। इसका मतलब जो तीसरी कंडीशन थी वो सेटिस्फाई हो रही है, तीसरी कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गई। तो चौथा पॉइंट देखते हैं। चौथा पॉइंट क्या कह रहे हैं, चौथे पॉइंट पे इसने बोल रखा है अगर आप दो एलिमेंट लेते हो जी और एच जो कि टो से बिलोंग कर रहे हैं, तो उन दोनों का इंटरसेक्शन वो भी किसमें होना चाहिए, टो में होना चाहिए, ठीक है। देखो तो इंटरसेक्शन हमेशा दो दो का ही निकलता है। अगर मैं इन दोनों को लूं, फाई को और एक्स को, है ना, इन दोनों का इंटरसेक्शन क्या आएगा, फाई आएगा। अब जो आउटपुट मिला वो भी टो से बिलोंग करना चाहिए, इंटरसेक्शन टो से बिलोंग करवा रहा था। देखो एक बार यहाँ पे जो इंटरसेक्शन है ना वो टो से बिलोंग करना चाहिए। तो मैंने शुरू के दो एलिमेंट का इंटरसेक्शन लिया, इन दोनों का इंटरसेक्शन लिया, फाई और एक्स का इंटरसेक्शन क्या आएगा, फाई आएगा। क्या फाई इस टो वन में है, बिल्कुल है। अच्छा, इन दोनों का ले लिया, अब मैं इन दोनों का इंटरसेक्शन लूं तो क्या आएगा, एक्स क्या है, एक्स एक टाइप से यहाँ पे यूनिवर्स का काम कर रहा है, ठीक है, यूनिवर्सल सेट का काम कर रहे हैं। तो एक्स मतलब ये तीनों और एक ही एलिमेंट ए। अगर मैं इसकी और इसके यूनियन की बात करूं, यूनियन सॉरी इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन की बात करूं, इंटरसेक्शन का मतलब क्या है, कॉमन एलिमेंट, है ना। तो कॉमन क्या है इन दोनों में, ए बी सी और ए में कॉमन क्या है, ए है, और ए टो वन में है क्या, ये ए इसमें भी है। इसका मतलब इन दोनों का इंटरसेक्शन भी है, इन दोनों का इंटरसेक्शन भी है। अब फर्स्ट और लास्ट का इंटरसेक्शन और देख लो। फर्स्ट क्या है, फाई, जिसमें कुछ भी एलिमेंट ना है, जिससे सेट में कोई भी एलिमेंट ना हो वो क्या है, फाई, ठीक है। तो ये फाई और ये ए दोनों के इंटरसेक्शन की बात करूं तो क्या आता है, फाई आता है, ठीक है। फाई और किसी भी एक एलिमेंट से अगर आप इंटरसेक्शन फाइंड करोगे तो हमेशा फाई आता है, ठीक है। तो यहाँ पे फाई और ए इन दोनों का इंटरसेक्शन अगर मैं लूंगा तो क्या आएगा, फाई। और ये जो आउटपुट मिला मेरे को फाई, क्या ये टो वन में है, टो वन में बिल्कुल है। इसका मतलब जो मैंने इंटरसेक्शन करवाया दो दो एलिमेंट का, सभी पेयर को मैंने चेक कर लिया, वो सारे के सारे टो वन में लाई कर रहे हैं, ठीक है। अगर ये सारे टो वन में लाई कर रहे हैं तो मैं बोल सकता हूं ना कि जो टो वन है वो topology है एक्स पे। तो क्या लिखेंगे, tau one is topology on X, okay. अब सेकंड एग्जांपल को लेते हैं। जो सेकंड एग्जांपल है इसमें मैंने सेट ए के जो सबसेट है उनको अब की बार टो टू से रिप्रेजेंट किया है, और सभी सबसेट को नहीं लिया मैंने, कुछ सबसेट लिए हैं जो कि एक्स के सबसेट हैं, ठीक है। ए बी सी जो एलिमेंट थे इन्हीं में से फाई तो सभी का होता ही है, एक मैंने लिया फाई, एक इस खुद को ले लिया मतलब ए बी सी। यहाँ पे एक्स का मतलब क्या है, ये पूरा ए बी सी, ठीक है। एक एलिमेंट ए को लिया और एक बी को, इन सभी का एक कलेक्शन कर लिया, मतलब सेट बना लिया जिसको रिप्रेजेंट कर रहा है टो टू, ठीक है। अब इसको चेक करना है कि ये जो टो टू है ना, क्या ये एक्स पे topology होगा। तो उसके लिए फर्स्ट पॉइंट क्या था हमारे पास, फर्स्ट पॉइंट था कि फाइव होना चाहिए टो टू में, है ना, फाइव बिलोंग्स टू टो तो फाई देखो आ रहा है क्या टो टू में, बिल्कुल आ रहा है। दूसरा क्या था, खुद एक्स होना चाहिए कंप्लीट, एक्स टो से बिलोंग करना चाहिए, ठीक है। तो एक्स ये भी है टो टू में, हो सकता है एक्स ना लिख के ए बी सी लिख दे तो वो एक्स ही होगा, ठीक है। यहाँ पे एक्स के बजाय ए बी सी ये पूरा लिख देता इस ब्रैकेट के साथ, तो उसको क्या बोलते, वो एक्स ही तो था, ठीक है। तो शुरू के दोनों पॉइंट तो सेटिस्फाई हो गए, है ना। अब क्या चेक करना है, सभी का यूनियन लेके देखो, दो दो का, तीन तीन का, और फिर सभी का एक साथ अगर मैं यूनियन लूं तो वो टो से बिलोंग करना चाहिए। यहाँ पे टो का मतलब क्या है, टो टू है, तो टो टू से बिलोंग करना चाहिए। अगर मैं इन दोनों के यूनियन की बात करूं, फाई की और एक्स की, तो इन दोनों का यूनियन क्या आएगा, बड़े वाला, मतलब एक्स आएगा, ठीक है। तो एक्स मतलब क्या है, इस टो टू में है क्या, बिल्कुल लाई कर रहा है, इसका मतलब इन दोनों का यूनियन, अ, हमको सेटिस्फाई कर रहा है, सेटिस्फिकेशन दे रहा है, ठीक है। अगर मैं बात करूं इन दोनों की, एक्स की और ए की, तो इन दोनों में अगर मैं यूनियन लूं तो इन दोनों में बड़ा कौन है, एक्स है, क्योंकि एक्स में ये खुद शामिल है, ए भी शामिल है और बाकी और भी है, तो आएगा क्या, एक्स आएगा, इन दोनों का यूनियन, ठीक है। और जो आउटपुट आपको मिला, एक्स मिला, वो टो टू में है क्या, बिल्कुल है, टो टू के अंदर आप देख सकते हो एक्स को, ठीक है। इन दोनों का यूनियन चेक किया, इन दोनों का चेक किया, अब इन दोनों का चेक करता हूं मैं। ए और बी का अगर मैं यूनियन लूं तो क्या आएगा, दोनों ही शामिल हो जाएंगे, ए और बी। तो ए और बी इसमें है क्या, वो तो नहीं है, ए बी एक साथ होनी चाहिए। ए और बी का अगर मैं यूनियन लेता हूं इसका और इसका, तो ए की ब्रैकेट में लिखूंगा ना, ए, ए कोमा बी, तो वो दो एलिमेंट वाला तो नहीं है इसमें, इसका मतलब जो टो टू है वो एक्स पे topology नहीं होगा। तो क्या लिखें, here tau two is not topology on X. क्यों नहीं है, अब इसका रीजन, because यहां पे जो ए है ना वो तो बिलोंग कर रहा है टो टू से, और जो बी है वो भी टो टू से बिलोंग कर रहा है, लेकिन अगर इन दोनों का यूनियन लिया जाता है, but union of A and B, इन दोनों का यूनियन क्या आएगा, ए बी आएगा, ठीक है, वो टो टू से बिलोंग नहीं कर रहा, ठीक है, तो तीसरी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही, इस वजह से ये जो टो टू है ये एक्स पे topology नहीं है, ठीक है। अब तीसरा एग्जांपल देखते हैं।
तीसरे एग्जाम्पल में मैंने टो थ्री लिया है, इसके जो सबसेट है उनमें से ये वाले लिए हैं, ठीक है। अब की बार ए बी और ए सी डबल वाले लिए हैं, ठीक है। डबल वाले में भी ए बी और ए सी को लिया है, बी सी को नहीं लिया, कोई बात नहीं है। तो इनके सबसेट का कलेक्शन एक्स के सबसेट का कलेक्शन है, ठीक है। अच्छा, अब इसको चेक करना है टो थ्री को कि ये जो टो थ्री है क्या सेट एक्स पर topology होगा। तो सबसे पहला जो पॉइंट था वो क्या था हमारे पास, जो फाई है ना वो टो थ्री में होना चाहिए, बिल्कुल है। दूसरा पॉइंट क्या था, खुद होना चाहिए, खुद मतलब एक्स होना चाहिए, एक्स है बिल्कुल है, ठीक है। शुरू के दोनों पॉइंट सेटिस्फाई हो रहे हैं। अब तीसरा क्या था, अगर मैं इनके यूनियन की बात करता हूं, अगर मैं इनके यूनियन की बात करूं तो वो यूनियन भी इसमें होना चाहिए, टो थ्री में होना चाहिए। तो शुरू के दो का यूनियन करो, फाइव और एक्स का यूनियन एक्स, आउटपुट क्या मिला, एक्स मिला, एक्स इसमें है बिल्कुल है, ये रहा, ठीक है। अब आगे बढ़ो, एक्स और ए बी, एक्स और ए बी इनका अगर मैं यूनियन लूँ तो क्या आएगा, बड़े वाला आएगा, एक्स आएगा जिसमें ए बी शामिल है, बिल्कुल ए बी इसके जो सबसेट आएंगे ना, जो इनके सबसेट आएंगे वो शामिल हो जाएंगे। अच्छा, तो एक्स आ रहा है, ये भी ठीक है। अब इन दोनों को देखो, ए बी और ए सी, इनका अगर मैं यूनियन फाइंड करूं तो क्या आएगा, ए बी सी आएगा। ए बी सी क्या है, मतलब एक्स है, ए बी सी का मतलब क्या है, एक्स है, यानी आउटपुट हमको एक्स मिला और एक्स यहाँ पे है, बिल्कुल है, ठीक है। इसका मतलब यूनियन तो हमने चेक कर लिया। अगर मैं सभी का यूनियन फाइंड करूं एक साथ तो क्या आएगा, तो एक्स ही तो आएगा। मैंने आपको बताया जो एक्स है वो पूरा एक खुद एक सेट है, नॉन एम्प्टी सेट जिस पे हम topology चेक कर रहे हैं ना, वो अगर खुद है यानी इसका मतलब ये यूनिवर्सल सेट का काम कर रहा है, ठीक है। तो यूनिवर्सल सेट अगर बैठा है तो आप कोई भी यूनियन ले सकते हो, वो तो मिलेगा, है ना। अगर सभी का यूनियन लेते हो उस केस में सभी का यूनियन लोगे तो पक्का मिलेगा, यूनिवर्सल सेट खुद एक्स ही होगा, है ना। अच्छा, अब जो चौथा पॉइंट था वो क्या था, इंटरसेक्शन। तो इंटरसेक्शन, दो दो का इंटरसेक्शन चेक करना है हमको। तो अगर मैं इन दोनों का इंटरसेक्शन लूं, फाई और एक्स का इंटरसेक्शन क्या आएगा, फाई आएगा, है ना। जो आउटपुट मिला आपको फाई, वो इसमें है क्या, टो थ्री में, बिल्कुल है। अगर मैं इन दोनों के इंटरसेक्शन की बात करूं, इसका मतलब क्या है, ए बी सी, और इसका मतलब क्या है, ए बी। तो ए बी सी और ए बी में कॉमन क्या है, ए बी कॉमन है। ए बी सी और ए बी दोनों में कॉमन क्या है, ए बी कॉमन है। और जो आउटपुट आपको मिला ए बी, क्या वो टो थ्री में है, टो थ्री में ए बी है, सही है। यहां तक इंटरसेक्शन मैंने चेक कर लिया। अब इन दोनों का इंटरसेक्शन लेता हूं मैं, ठीक है। ए बी और ए सी, ए बी और ए सी में कॉमन एलिमेंट क्या है, ए है। अब देखो अकेला ए इसमें है क्या, अकेला ए तो नहीं है, ये तो पेयर्ड के पेयर्ड में है, है ना। अकेला ए नहीं है, और अकेला ए क्या था, इसका सबसेट था और वो इसमें है नहीं। इसका मतलब उस ए की वजह से जो टो थ्री है वो एक्स में topology नहीं होगा। तो क्या लिखेंगे, here tau three is not topology on X. क्यों नहीं है अब इसका रीजन, बिकॉज जो ए बी है इन दोनों का इंटरसेक्शन नहीं मिला ना, तो इन्हीं को मैं लिख रहा हूं। ए बी वो तो बिलोंग कर रहा है टो थ्री से, और जो ए सी है वो भी टो थ्री से बिलोंग कर रहा है, लेकिन इन दोनों का जो इंटरसेक्शन है, किसका, ए बी और ए सी का जो इंटरसेक्शन आया, आया क्या, ए आया, है ना। तो ये जो इंटरसेक्शन है ए, ये does not belongs to tau three, ये टो थ्री से बिलोंग नहीं कर रहा, इस वजह से जो टो थ्री है वो एक्स पे topology नहीं है, ठीक है। फोर्थ एग्जाम्पल को देखते हैं अब। जो फोर्थ एग्जाम्पल है, यहाँ पे मैंने पावर सेट लिया है इस सेट एक्स का। पी एक्स का मतलब क्या है, power set of set X, और उसको मैंने डी ले लिया, ठीक है। पावर सेट को डी के इक्वल रिप्रेजेंट कर दिया मैंने, डी से रिप्रेजेंट कर दिया। अब जो पावर सेट है, पावर सेट का मतलब क्या है, जो आपको सब, जो आपको सेट दे रखा है उनके सभी सबसेट का भी एक सेट, ठीक है। तो इसके कितने सबसेट बनते टोटल, आठ बनते ना, टू राइज टू पावर थ्री से आठ आए, ठीक है। तो वो सारे के सारे जो आठ इसके सबसेट है ना, उन सभी का एक सेट वो होता है power set of that set, ठीक है, power set of X, okay. अब चेक कर लो एक बार, सारे हैं क्या, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, हाँ दो दो का पेयर हो गया, सिंगल सिंगल का हो गया, फाइव हो गया, और ये खुद मतलब एक्स हो गया, ठीक है। अब ये जो पावर सेट है, ठीक है, क्या ये जो पावर सेट है जिसको मैं डी लिख रहा हूं, ये एक्स पे topology है? तो चेक करते हैं भाई। पहला पॉइंट क्या था, फाइव का आ रहा है, दूसरा पॉइंट एक्स का खुद ये भी है, तीसरा पॉइंट क्या था, यूनियन। अब जब मैंने इसके सभी, इसके सभी सबसेट लिख दिए, पावर सेट का मतलब क्या है, सारे के सारे सबसेट आ चुके हैं ना, तो सारे सबसेट आ चुके, तो आप किसी का भी यूनियन लेके देख लो पक्का मिलेगा, ठीक है, कोई बच्चा ही नहीं जिसका यूनियन आप नहीं निकाल सकते। जैसे इन दोनों का यूनियन निकालोगे पक्का इसमें मिलेगा, इन दोनों का निकालोगे इसका और इसका ए बी सी आएगा, एक्स आ रहा है, इसका इसका लो वही एक्स आ रहा है, ठीक है। बी और सी का यूनियन देखो बी सी आ रहा है, क्यों, जब मैं इसके सारे के सारे सबसेट लिख चुका तो यहीं से मिलेंगे ना, सारे के सारे इसी में होंगे, ठीक है। तो यूनियन हमको सेटिस्फाई करवा रहा है, तीसरा पॉइंट सेटिस्फाई हो रहा है। अब जो चौथा पॉइंट है ना उसको देखो, चौथा पॉइंट क्या था, इनका इंटरसेक्शन, मतलब दो दो का इंटरसेक्शन, ठीक है। अगर मैं इन दोनों का इंटरसेक्शन करवाऊं फाइव आ रहा है, इन दोनों का इंटरसेक्शन छोटा एलिमेंट बिल्कुल मिलेगा, क्यों, क्योंकि सारे मैंने क्या लिख दिए, सबसेट लिख दिए, किसके, सेट एक्स के, है ना। तो कोई भी आप दो का इंटरसेक्शन लोगे, अगर कुछ कॉमन ही नहीं आएगा तो फाइव आएगा, और वो फाइव इसमें है, बिल्कुल मिलेगा। अगर मैं दो दो का पेयर की बात करूं ए बी और ए सी की, तो यहां से कॉमन क्या है, ए बी और ए सी में ए, वो भी यहाँ पे है, यानी ऐसा कुछ बचेगा ही नहीं जिसका इंटरसेक्शन भी आपको ना मिले। तो पावर सेट जो है ये जो पावर सेट आया था ये सबसे बड़ी topology होगी, ठीक है, ये सबसे बड़ी topology होगी। इससे बड़ी हो सकती है क्या? बिल्कुल नहीं होगी। क्यों? क्योंकि इसके सभी सेट सबसेट ले चुका, आठ सबसेट थे, आठों ले चुका, तो इससे बड़ी क्या बनाऊंगा? नवा मेरे को कोई इसके अंदर का एलिमेंट मिलेगा ही नहीं, क्योंकि इसके सबसेट ही आठ हैं, तो इससे बड़ी और क्या होगी, ठीक है। इसका मतलब किसी सेट की जो पावर सेट होती है ना, वो सबसे बड़ी topology होती है उस सेट पर, मतलब उसका दूसरा नाम है descrete topology. ओके, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इट इज, इट किसके लिए? पावर सेट एक्स के लिए। It is topology on X, topology तो है एक्स पे, ठीक है, और इसको बोलेंगे क्या? एंड कॉल्ड, इसका नाम क्या है? सबसे बड़ी topology का नाम वो है descrete topology ऑन एक्स, ठीक है। तो सबसे बड़ी topology क्या होगी? descrete topology, जो कि पावर सेट जिसको हम बोलते हैं, उस सेट का पावर सेट जो है ना वो, ठीक है। तो सबसे छोटी कौन सी होगी वो फिफ्थ में देख लेते हैं। सबसे छोटी का मतलब क्या है, उसको मैं आई से रिप्रेजेंट कर लेता हूँ, ठीक है। जैसे अभी तक मैंने टो वन टो टू ये लिया था, अभी की बार मैं टो ना लेके आई ले रहा हूँ, है ना। तो वो जो आई है सबसे छोटी क्या हो सकती है भाई, शुरू के दोनों पॉइंट तो कम से कम सेटिस्फाई करें, ठीक है। तो एक तो फाइव होगा और एक वो खुद एक्स होगा, ठीक है। तो चेक कर लो ये topology है क्या, ये बिल्कुल होगी, चेक करो। अगर मैं पहले पॉइंट की बात करूं, जो हमारे पास चार पॉइंट थे उसमें पहले पॉइंट की बात करूं तो फाइव बिलोंग करना चाहिए, यहाँ पे टो नहीं आई है अब की बार, है ना। फाइव आई से आना चाहिए, एक्स आई से आना चाहिए, तो फाइव और एक्स ये तो मैंने लिखे ही हैं, ठीक है, दोनों पॉइंट सेटिस्फाई हो रहे हैं। तीसरा क्या था, इन दोनों का यूनियन भी इसमें होना चाहिए, फाइव और एक्स का यूनियन क्या, एक्स, फाइव और एक्स का यूनियन क्या, एक्स, एक्स आई में आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, तीसरा पॉइंट भी सेटिस्फाई हो गया। अगर मैं बात करूं इनके इंटरसेक्शन की, तो फाइव और एक्स का इंटरसेक्शन क्या आएगा, फाइव आएगा, वो भी आई में होना चाहिए, फाइव बिल्कुल आई में, ठीक है। इसका मतलब चारों पॉइंट सेटिस्फाई हो रहे हैं। इसका मतलब क्या हो गया, ये जो आई है ये भी एक्स पे topology है और ये सबसे छोटी topology है, ठीक है। इससे छोटी हो सकती है क्या, अगर किसी भी आप एक को नहीं लिखोगे तो topology होगी नहीं, शुरू के दो पॉइंट ही सेटिस्फाई नहीं होंगे, ठीक है, उन दोनों में से कोई एक सेटिस्फाई नहीं होगा। अगर एक पॉइंट भी सेटिस्फाई नहीं हुआ तो वो topology कैसे होगी फिर, ठीक है। तो ये सबसे छोटी topology है, तो इसको बोलते हैं indescrete topology. तो इसको मैं लिख देता हूं, it is topology on X, topology है ना एक्स पे, topology on X and called, और इसका नाम क्या है सबसे छोटे topology का, indescrete topology on X, ठीक है। अच्छा, अब इसमें नोट करने के दो पॉइंट हैं तो उनको और देखते हैं। तो जो पहला पॉइंट है वो पहला पॉइंट है हमारे पास, अगर टो एक्स पे topology है तो उस केस में एक्स टो को Topological space बोला जाएगा। देखो इसको एग्जांपल से देखते हैं, यहाँ पे हमने एग्जांपल किया, हाँ ये वाला, ठीक है। तो इसमें देखो ये जो टो वन था ना, यहाँ पे टो वन है और वहाँ पे मैं टो लेके बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये जो टो वन था ये एक्स पे topology आ रहा था, तो इसका मतलब क्या हो गया, जो टो वन है वो एक्स पे topology है, तो इसको लिखेंगे एक्स कोमा टो वन, ठीक है। तो एक्स कोमा टो वन इसको बोलेंगे Topological space. वहां पे टो वन के बजाय मैंने क्या लिया है, वहां पे टो वन के बजाय मैंने टो लिया है, ओके। अगर टो एक्स पे topology है तो उसको बोलेंगे एक्स कोमा टो, इसको Topological space. अब जो दूसरा पॉइंट है वो देखते हैं वो क्या है। ये जो दूसरा पॉइंट है इसको देखते हैं, अगर टो एक्स पे topology है तो आई और ये डी, आई का मतलब क्या है यहाँ पे, आई का मतलब अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था हमने इनडिस्क्रीट, यानी सबसे छोटी topology, ठीक है। और डी का मतलब क्या पढ़ा था, discrete topology on x, है ना। तो जो टो होता है वो इसके इक्वल होगा, मतलब सबसे छोटी topology आई, वो हमको topology मिली थी, ठीक है, तो उसके इक्वल होगा। और जो डी मिला था सबसे बड़ी topology, वो वो जो पावर सेट वाली topology थी वो वाली, ठीक है, उसके इक्वल, और इन दोनों के बीच, और इनके बीच मिलेगा, मतलब सबसे छोटी जो topology है उसमें तो दो ही एलिमेंट थे, मतलब एक तो फाई था और एक एक्स था, और इसमें उस एक्स के पावर सेट था, है ना। और बीच वाले, बीच का मतलब क्या है, बीच का मतलब है कि जो हमने यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो पॉइंट लिए थे, ये देखो ये तीन एलिमेंट लिए थे हमने टो वन में, है ना। तो ये जो एक्स था इसके सबसेट तो एट थे, लेकिन हमने लिए क्या तीन, मतलब आई से तो ज्यादा लिए थे, आई में क्या थे ये दो, और जो पी एक्स था, जो डी था उसमें आठ थे, तो उनसे कम लिए थे। तो ये जो टो है ये किसके बीच रहेगा, आई और डी के बीच रहेगा, जिसमें आई और डी दोनों शामिल है, ठीक है। तो इस पॉइंट पे आप फोकस करना, ये अच्छा पॉइंट है, काम का पॉइंट है, ठीक है। आज के वीडियो में इतना काफ़ी है, बाकी करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.